हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम Plant morphology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। ये सभी क्वेश्चन नीट के एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं, इसलिए आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और नीट के एग्जाम से पहले हम Biology के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ शेयर कर लेंगे, जिससे आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें कि कल यानी कि 27 March को हम unacademy पर दो स्पेशल क्लास करने वाले हैं, जिसमें हम Human Physiology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये सभी क्वेश्चन नीट में कई बार पूछे गए हैं, इसलिए आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहली क्लास 11 बजे से होगी और दूसरी क्लास 12:30 बजे से होगी। तो हर एक क्लास एक घंटे की होगी। हमने इन दोनों क्लास के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो आप अभी से इनमें एनरोल कर सकते हैं। तो आपको ये क्लास ज़रूर ज्वाइन करनी चाहिए।
टेट्राडायनेमस कंडीशन अकर इन, इनमें से किसमें टेट्राडायनेमस कंडीशन पा जाती है? क्रूसीफेरी, मालवेसी, सोलेनेसी या फिर लिलिएसी। तो सही आंसर होगा ए क्रूसीफेरी, जिसमें 6 स्टेमन पाए जाते हैं, जिसमें से 4 लंबे एंड 2 छोटे होते हैं, यानी कि इसमें 4+2 कंडीशन पा जाती है। और ये कंडीशन केवल क्रूसीफेरी फैमिली में ही देखने को मिलती है। In which of the following plant sunken stomata are found? इनमें से कौन से प्लांट में संकन स्टोमेटा या फिर धसे हुए स्टोमेटा पाया जाता है? नेरियम, हाइड्रिला, मैंगो या फिर गुआवा। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ए नेरियम। नेरियम में संकन स्टोमेटा पाया जाता है क्योंकि यह एक जीरोफाइटिक, जीरोफाइटिक प्लांट है और वाटर लॉस को रोकने के लिए इसमें संकन स्टोमेटा पाया जाता है। What is eye of potato? Potato की आई किससे कहा जाता है? Axillary bud, accessory bud, adventitious bud या फिर एपिकल बड। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ए एक्सिलरी बड, जो कि एक नए प्लांट में ग्रो हो जाती है, यानी कि इससे एक नया प्लांट डेवलप हो जाता है। Edible part of banana is, banana में खाए जाने योग्य भाग होता है epicarp, mesocarp and less developed endocarp, endocarp and less developed mesocarp या फिर इपीकार्प एंड मीजोकार्प। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा C endocarp and less developed mesocarp. Banana एक बेरी फ्रूट है, बेरी फ्रूट है और इसमें एंडोकार्प एंड लेस डेवलप यानी कि कम विकसित मीजोकार्प खाया जाता है। Pneumatophores are found in, pneumatophores पाए जाते हैं। The vegetation which is found in marshes and saline lake, the vegetation which found in acidic soil, xerophytes या फिर ईपीफाइट्स। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा A the vegetation which is found in marshy and saline lake. ये स्पेशल रूट्स होती हैं जो कि मैनग्रोव प्लांट्स में पाई जाती हैं, जो कि मार्सी एरिया में उगते हैं। इसके एग्जाम्पल्स हैं Ravi, R A V I, Ravi. तो यहाँ पर ए आर फोर है Rhizophora, Rhizophora and A V I for Avicennia. तो इसके दो एग्जाम्पल हैं जो कि आपसे पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है रवि। अगला क्वेश्चन है, hair found in the inflorescence of Zea mays are the modification of, यानी कि जो जी मेज में हेयर पा जाते हैं वो किसका मॉडिफिकेशन होता है? स्टाइल, स्टिग्मा, स्पेथ या फिर फिलामेंट। तो यहाँ पे इसका सही आंसर है A style. Geocarpic fruit is a, इनमें से कौन एक जियोकार्पिक फ्रूट है? तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। कैरेट, रेडिश, ग्राउंडनट या फिर टर्निप। तो इसका सही आंसर है सी ग्राउंडनट, क्योंकि ग्राउंडनट एक जियोकार्पिक फ्रूट है और ऐसे प्लांट्स रेयर होते हैं जिसमें फ्रूट ग्राउंड के नीचे डेवलप होता है। Angiosperm to which the largest flower belong is, यानी कि ऐसा एंजियोस्पर्म जिससे सबसे बड़ा फ्लावर बिलोंग करता है। Total root parasite, partial root parasite, total stem parasite या फिर पार्शियल स्टेम पैरासाइट। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ए टोटल रूट पैरासाइट, जो कि है रेफ्लेसिया। रेफ्लेसिया, रेफ्लेसिया में सबसे बड़ा फ्लावर पाया जाता है एंड ये एक टोटल रूट पैरासाइट है जो कि एंजियोस्पर्म से बिलोंग करता है। The plant which bears clinging roots is, यानी कि ऐसा प्लांट जिसमें कि क्लिंगिंग रूट्स पाए जाते हैं, स्क्रूपाइन, पोडोस्टिमन, ट्रेपा या फिर ऑर्किड। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा डी ऑर्किड। ऑर्किड में तीन तरह की रूट्स पाई जाती हैं। Number one clinging root, clinging root, number two absorbing root, absorbing root and number three epiphytic root, epiphytic root. और इन तीनों के अलग-अलग काम होता है। Floral feature are chiefly use in angiosperm identification because, angiosperm को पहचानने के लिए इसके फ्लोरल फीचर का मुख्यतः यूज किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा B, reproductive parts are more stable and conservative than vegetative parts. Which plant will lose its economic value if its fruit are produced by induced parthenocarpy? इनमें से किस प्लांट की इकोनॉमिक वैल्यू खत्म हो जाएगी अगर उसका फ्रूट पार्थिनोकार्पी से बनाया जाए? ऑरेंज, बनाना, ग्रेप या फिर पोमग्रेनेट। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा डी पोमग्रेनेट। पार्थिनोकार्पी का मतलब होता है फ्रूट का बिना फर्टिलाइजेशन के बनना एंड इससे बनने वाले फ्रूट को पार्थिनोकार्पिक फ्रूट कहते हैं।
Which of the following is a true fruit? इनमें से कौन एक ट्रू फ्रूट है? बनाना, फिग, एप्पल या पियर? तो यहाँ पे सही आंसर है ए, बनाना। बनाना एक ट्रू फ्रूट है क्योंकि true fruit are develop from ovary. True fruit are develop from ovary और banana is a fleshy berry fruit. A plant bears fruit has a column of vascular tissue and a tap root system. This plant is, यानी कि एक ऐसा प्लांट जिसमें फ्रूट पाया जाता है और उसमें वैस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं और टैप रूट सिस्टम पाया जाता है, तो ये कौन सा प्लांट है? Angiosperm and dicot, gymnosperm and dicot, angiosperm and monocot या फिर जिम्नोस्पर्म एंड मोनोकोट। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ए, एंजियोस्पर्म एंड डाइकोट, क्योंकि यहाँ पे जो रूट पाई जाती है वो है टैप रूट, जबकि मोनोकोट में फाइब्रस रूट पाई जाती है। Hypanthodium is a specialised type of fruit, inflorescence, thalamus या फिर ओवरी। तो इसका सही आंसर है बी, इनफ्लोरेसेंस, और इसका एग्जाम्पल है ficus. Pulses are obtained from, दालें प्राप्त की जाती हैं फेबेसी, एस्ट्रेसी, पोएसी या फिर सोलेनेसी। तो यहाँ पे इसका सही आंसर है ए, फेबेसी, क्योंकि फेबेसी फैमिली से दालें प्राप्त की जाती हैं। Epipetalous stamens with free filament and fused anther occur in Asteraceae, Solanaceae, Liliaceae या फिर पोएसी। तो यहाँ पे इसका सही आंसर है एस्ट्रेसी, क्योंकि इसमें five stamen, five stamen with free filament condition पाई जाती है। Fruit of Mangifera indica is, Mangifera indica यानी कि मैंगो में कौन सा फ्रूट होता है? बेरी, ड्रूप, कैप्सूल या फिर सिलिक्वा। तो इसका आंसर आप जानते हैं, इसका सही आंसर होगा बी, ड्रूप। मैंगो में ड्रूप फ्रूट पाया जाता है और इसमें हम मीसोकार्प खाते हैं। Syngenesious condition is found in, इनमें से किसमें सिनजेनेसियस कंडीशन पाई जाती है? एस्ट्रेसी, लेबिएटी, सोलेनेसी या फिर फेबेसी। तो सही आंसर है ए, एस्ट्रेसी में सिनजेनेसियस कंडीशन पाई जाती है। Vegetative reproduction of agave occur through rhizome, stolon, bulbils या फिर सकर। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा सी, बुलबिल्स। यह एक मॉडिफाई स्वोलन, स्वोलन स्ट्रक्चर होता है जो कि फेवरेबल कंडीशन में प्लांट से अलग होकर नए प्लांट का फॉर्मेशन कर लेता है। Velamen is found in, velamen पाया जाता है। सही आंसर होगा D, aerial root of orchids.
वेलेमन ऑर्किड्स की एरियल रूट में पाया जाता है एंड ये एक हाइग्रोस्कोपिक हाइग्रोस्कोपिक टिश्यू होता है जो कि एटमॉस्फेयर से वाटर को एब्जॉर्ब करता है। In groundnut the food या फिर oil reserve is present in epicarp, mesocarp, endosperm या फिर कॉटिलिडन। तो सही आंसर होगा डी कॉटिलिडन। ग्राउंडनट में उसका ऑयल या फिर फूड रिजर्व उसके कॉटिलिडन में पाया जाता है। New banana plant develop from rhizome, sucker, stolon या फिर सीड। तो देखिए आपको याद रखना है बनाना और पाइनएप्पल, पाइनएप्पल में सकर चेक करो। तो यहाँ पर चेक फॉर है क्राइजेंथेमम। बनाना, पाइनएप्पल और क्राइजेंथेमम में प्लांट सक्कर से डेवलप होता है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा B sucker. Mango juice is obtained from, mango का जूस किससे प्राप्त किया जाता है? एपिकार्प, मीजोकार्प, एंडोकार्प या फिर पेरिकार्प एंड थैलेमस। तो इसका सही आंसर होगा बी मीजोकार्प। आप जानते हैं मैंगो में मीजोकार्प ही खाया जाता है और मीजोकार्प से ही इसका जूस प्राप्त किया जाता है। Which one yields fibre, coconut, oak, teak या फिर सीसो। तो इसका सही आंसर होगा A coconut. Micropyle of seed is involve in the passage of male gamete, pollen tube, water या फिर गैसेस। तो इसका सही आंसर है C water. And last question है fruit of groundnut is, groundnut का फ्रूट होता है लेग्यूम, कैरियोप्सिस, बेरी या फिर नट। और इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना।